हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ स्नेहा, Sneha Kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके साथ Chaat Masala powder की रेसिपी शेयर करूंगी। ये homemade Chaat Masala powder है, आपको बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं, घर पर ही ये इतना अच्छा बनता है, सेम मार्केट जैसा। तो आप लोग इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन क्लिक करना भी ना भूलें, ताकि आपको हर न्यू वीडियो की अपडेट मिलती रहे। चलिए अब हम बनाते हैं Chaat Masala powder. इसके लिए हमें चाहिए आधा कप साबुत धनिया, एक तिहाई कप जीरा, आधा कप काला नमक, एक चौथाई कप से कम सफ़ेद नमक, 15 ग्राम अमचूर पाउडर, ये एक चौथाई कप से कम है, 15 ग्राम काली मिर्च, ये भी एक चौथाई कप से थोड़ा कम है, एक बड़ा चम्मच सौंठ का पाउडर, एक बड़ा चम्मच garam masala powder, एक चौथाई चम्मच हींग, 4 लाल सूखी मिर्च, आधा छोटा चम्मच सिट्रिक एसिड, इसे टार्टरिक भी कहते हैं। सबसे पहले हम पैन को गरम कर लेंगे, गैस को लो कर देंगे। इसमें हम आधा कप साबुत धनिया डालेंगे, ये वेट के हिसाब से 40 ग्राम है। एक तिहाई कप जीरा, ये भी 40 ग्राम है। 15 ग्राम काली मिर्च, ये एक चौथाई कप से कम है। 4 साबुत लाल मिर्च। साबुत मसालों को हम धीमी आंच पर भूनेंगे और इस तरह आप इसे लगातार चलाते हुए भूनिए। इसे 1-2 मिनट ही लगता है भुनने में। हम इसे इसलिए भूनते हैं ताकि मसालों में नमी ना रहे, तो आप जब पीसते हैं तो अच्छे से ये पाउडर हो जाए। अगर नमी रहेगी तो ये अच्छे से पीसे नहीं जाते। और मैंने आपको मैंने आपको कप का भी मेजरमेंट बता दिया है और ग्राम का भी, क्योंकि बहुत से लोगों को ग्राम का नहीं समझता है कितना डालना है, इसलिए कप से आप मेजरमेंट करके डाल सकते हैं। मार्केट से हम लोग Chaat Masala powder ख़रीद के लाते हैं, इससे अच्छा आप घर पर खुद बनाएं और सेम मार्केट जैसा बनता है। अब मसाले अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे तुरंत एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब आप एक प्लेट में निकाल दीजिए और इसे हमें पूरी तरह से ठंडा करना है। मैंने मसाले को पूरी तरह से ठंडा कर लिया है। अब हम इसे ब्लेंडर जार में डालकर पीस लेते हैं। पहले हम साबुत मसाले पीस लेते हैं। ये देखिए, मैंने इसे पीस लिया है और इसे मैंने पाउडर नहीं किया है क्योंकि हमें बाकी चीज़ें भी डालनी हैं इसमें। अब इसमें मैं आधा कप काला नमक का डाल रही हूँ, ये 80 ग्राम है। सफ़ेद नमक एक चौथाई कप से कम है, ये 50 ग्राम है। एक बड़ा चम्मच सौंठ पाउडर, ये 10 ग्राम है। एक बड़ा चम्मच garam masala powder, ये भी 10 ग्राम है। एक चौथाई कप से कम अमचूर पाउडर, ये 15 ग्राम है। आप चाहें तो 20 ग्राम भी डाल सकते हैं। एक चौथाई चम्मच हींग, आधा छोटा चम्मच सिट्रिक एसिड, इसे टार्ट्रिक भी कहते हैं। अब हम सबको पीस लेते हैं। ये देखिए मैंने सबको ब्लेंड कर दिया है और एकदम फाइन पाउडर बनाया है, आप देख सकते हैं। इस तरह हमें इसका पाउडर बनाना है। इसे आपको छानने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
आपने देखा कितना जल्दी Chaat Masala पाउडर बन गया घर पर ही। इसे अब आप एयर टाइट कंटेनर में डाल दीजिए।
देखा आपने कितना जल्दी से घर पर ही Chaat Masala पाउडर बन गया, सेम मार्केट जैसा। तो आप भी ज़रूर बनाइए।
ये देखिए नज़दीक से दिखाती हूँ, सेम मार्केट जैसा बना है और टेस्ट में भी वैसा ही है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसे आप एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख सकते हैं, ये साल भर ख़राब नहीं होता। तो इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिए और आपके सुझाव भी मुझे ज़रूर दीजिएगा। अगर आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye, thank you for watching.